आज हम अपने चैनल इट्स होममेड के सबसे डिमांडिंग प्लॉट साइज 25 फीट बाई 40 फीट में आउटर स्टेयर के साथ 3 बी एज के प्लैन के 5 ऑप्शिन बनाने वाले हैं ऑप्शिन 5 जिसमें स्टेयर के साथ 13 फीट बाई 12 फीट का एक पोर्च दिया है 10 फीट बाई 10 फीट का बेडरूम 1 13 फीट बाई 10 फीट का बेडरूम 2 साथ ही 13 फीट बाई 15 फीट का एक बड़ा हॉल दिया है 10 फीट बाई 12 फीट का बेडरूम 3 और लास्ट में OTS और वाशिंग एरिया से लगा हुआ 10 फीट बाई 13 फीट का एक कीचन और 6 फीट बाई 4 फीट का एक अटेच और एक कॉमन टॉइलेट दिया हुआ है Option 4 जिसकी पोर्च की साइज 11 फीट बाई 14 फीट है इसके बाद 11 फीट 6 इंच बाई 11 फीट का बेडरूम 1 और बेडरूम 2 हॉल जिसकी साइज 11 फीट 6 इंच बाई 13 फीट है ऐसा ही 11 फीट 6 इंच बाई 10 फीट का बेडरूम 3 लास्ट में OTS और वाशिंग एरिया के साइज 11 फीट बाई 10 फीट का एक कीचन और 4 फीट बाई 6 फीट का एक अटेच और एक कॉमन टॉइलेट दिया हुआ है option 3 जिसमें 10 फीट बाई 14 फीट का पोर्च 9 फीट और 10 फीट बाई 12 फीट 6 इंच का बेडरूम 1 और बेडरूम 2 दिया है ये रहा 18 फीट बाई 12 फीट 6 इंच का एक बड़ा हॉल और 10 फीट बाई 12 फीट का बेडरूम 3 दिया है लास्ट में वाशिंग एरिया के साथ 6 फीट बाई 11 फीट का एक किचिन और 5 फीट बाई 7 फीट का ड्रेसिंग के साथ एक अटेच और एक कॉमन टॉइलेट दिया हुआ है option 2 जिसमें 8 फीट बाई 12 फीट का एक पोर्च दिया है बेडरूम 1 और बेडरूम 2 जिसकी साइज 11 फीट 5 इंच बाई 10 फीट का है बड़ा हॉल जिसकी साइज 16 फीट बाई 12 फीट 6 इंच का है ये रहा 9 फीट 5 इलेवन फीट 6 इंच का बेडरूम 3 लास्ट में वाशिंग एरिया के साइज 6 फीट बाई 11 फीट 6 इंच का कीचन और 7 फीट और 4 फीट 6 इंच बाई 6 फीट का एक अटेच और एक कॉमन टॉइलेट दिया हुआ है ओप्शन 1 जिसमें 10 फीट बाई 17 फीट का बड़ा पोर्च 10 फीट बाई 10 फीट का बेडरूम 1 10 फीट बाई 11 फीट का बेडरूम 2 और हॉल जिसकी साइज 13 फीट बाई 10 फीट की है साथ में सेम साइज का बेडरूम 3 लास्ट में वाशिंग एरिया के साथ 9 feet by 8 feet का एक kitchen और 7 feet by 4 feet का एक attach और एक common toilet दिया हुआ है 25 feet by 40 feet के west north और south facing plot के plan construction और 3D के लिए हमारे चैनल its homemade को जरूर सब्सक्राइब करें